हम दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, वो कितना भी आलीशान और लग्जूरियस क्यों ना हो, लेकिन अपने घर में जो सुकून मिलता है वो शायद कहीं नहीं मिलता। और यही कारण है कि शाम होते चिड़िया भी अपने घोंसलों की तरफ लौटने लगती हैं। इसी कारण से हम अपने घर को डेकोरेट करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं। लेकिन इन सबसे पहले या इन सबके रास्ते में एक चीज़ आ जाती है, वो है budget और time. आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे आइडिया शेयर कर रही हूँ जो इन्हीं दोनों को मैनेज करने में हेल्प करेंगी। मैं रेनू आपका स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और आपकी होली एकदम ए वन रही होगी। अब देखिए, मैंने आपको बहुत सारे यहाँ पे DIY liner दिखाए हैं। कुछ बेडशीट के हैं, किसी में पुरानी साड़ी की लेस लगी हुई है, कुछ कुर्तीज़ के हैं। इन लाइनर को मैं अपने किचन में ड्रॉर में बिछाने के लिए यूज़ करती हूँ, क्योंकि जो मेरे ड्रॉर हैं वो स्टेनलेस स्टील के हैं, बीच-बीच में गैप है, तो छोटी चीज़ें अगर रखो तो वो या तो टेढ़ी हो जाती है, बीच में फंस जाती है या गिर भी जाती है। जब मैंने लाइनर को वॉश करने के लिए डाला, मेरे पास एक्स्ट्रा लाइनर नहीं थे बिछाने के लिए, तो इस बार मैंने आइडिया लगाया क्यों ना जो प्लास्टिक की बोरी होती है वाइट कलर की, उनको यूज़ किया जाए। आजकल शॉपिंग भी जब हम करने जाते हैं तो प्लास्टिक के बैग ही, मतलब बोरी के बैग ही मिलते हैं। ये एक तरफ से प्लेन होते हैं, दूसरी तरफ प्रिंटेड होते हैं, तो कोई बात नहीं। इनको बिछाने से फ़ायदा ये है कि वही जो छोटी चीज़ें हैं वो गिरेंगी नहीं, प्लस कुछ सामान अगर स्पिल हो गया तो इस पे रहेगा तो क्लीन करना आसान होगा और नीचे के ड्रॉर गंदे नहीं होंगे। प्लास्टिक के हैं तो बस वाइप करने से ही क्लीन हो जाता है, या आप इनको वॉश भी कर सकते हैं। अगर लाइनर ना बिछाओ तो ये जो स्टेनलेस स्टील के ड्रॉर होते हैं ये थोड़े ऑड दिखते हैं। वहीं अगर लाइनर बिछा दो तो ये क्लीन दिखने लग जाते हैं। आजकल मार्केट में नए ड्रॉर जिसको हम टेंडन बोलते हैं वो आ गए हैं, लेकिन वही बात हुई ना कि हर बार हम मार्केट से नई चीज़ें नहीं खरीद सकते। ये ऑल्टरनेटिव यूज़ करके हम बहुत सारे पैसे सेव कर सकते हैं। अब देखिए, फेस्टिवल अभी रिसेंटली होली बीती तो हमारे यहाँ बहुत सारे गेस्ट आते हैं, मिलने आते हैं, तो घर को थोड़ा प्रेजेंटेबल रखना है। साथ ही कई बार ऐसा होता है कि अगर भीनी भीनी खुशबू हो तो अच्छा लगता है, तो जो फ्रेश फ्लावर्स होते हैं वो इसका बेस्ट काम करते हैं, decoration का भी और स्मेल का भी। इवन हमारे घर में अगर स्कूल गोइंग बच्चे हैं तो उनके बहुत सारे ऐसे DIY projects होते हैं जो हमारे घर में पड़े होते हैं, जिनको हम फेंकते भी नहीं एज अ मेमोरी, तो क्यों ना उन्हीं को मिक्स एंड मैच करके एक डेकोरेटिव पीस क्रिएट किया जाए। हम उन्हीं चीज़ों को decoration के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये दो चीज़ें थोड़ी और लग रही थी, तो इसी के साथ मैंने सेम टू सेम एक और बोल लिया और उसमें जो चंपा फ्लावर्स होते हैं ना वो डाल दिए हैं। इनमें से एक भी फ्लावर्स मैंने नहीं तोड़े हैं। फ्लावर जिस दिन खिलते हैं दूसरे दिन वो ऑटोमेटिक गिर जाते हैं, तो उन्हीं को मैं उठा लाती हूँ। पानी में डाल के रखो तो वो काफ़ी दिन तक फ्रेश रहते हैं, मतलब तीन चार दिन तक तो आराम से।
यहाँ पे मैंने अपना एक स्टॉल बिछाया है। अब यहाँ इतनी ठंडी होती नहीं है कि शॉल यूज़ हो, तो मैं इसको एज अ रनर यूज़ कर लेती हूँ। एक और अच्छा आइडिया है घर को डेकोरेट करने का कि आप चीज़ों को ना शफल कर दीजिए। जो यहाँ पे सॉफ्ट टॉयज़ दिख रहे हैं वो साइड के रैक में होते थे, वहाँ देख देख के ना मैं खुद ही बोर हो गई थी, तो इसलिए यहाँ पे ऑर्गेनाइज कर दिया। साथ ही धूप बहुत बढ़ गई है तो बाहर के जो कुछ प्लांट्स थे जिसमें बहुत डायरेक्ट धूप लगती थी उनको मैंने अंदर रख दिया है। फेस्टिवल में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है timemanagement की। काम एक्स्ट्रा बढ़ जाता है कुकिंग से लेके हर चीज़। तो जो भी एक्स्ट्रा काम है उसको मैं स्टेप्स में डिवाइड करती हूँ। जैसे यहाँ पे मुझे एक्स्ट्रा काम था कुछ कुकिंग का, काजू कतली, मठरी और गुजिया बनानी थी, तो उसकी बेसिक प्रिपरेशन मैं मॉर्निंग में ही कर लेती हूँ खाना बनाने के पहले, क्योंकि खाना बनाते समय यहाँ जूठा हो जाएगा तो दोनों को मैं मिक्स नहीं कर सकती। तो यहाँ मैंने सूजी रोस्ट कर लिया है। साथ ही कुकिंग की कुछ तैयारी, जैसे कि अगर मुझे पनीर बनाना था तो पनीर कट कर सकती हूँ, उसे जूठा का कुछ लेना देना नहीं है। और शक्कर मैंने पीस ली है, काजू कतली बनाने के लिए काजू को ग्राइंड करके छान लिया है और सामान को धीरे-धीरे साइड करती जाती हूँ ताकि मुझे बाकी काम करने के लिए जगह मिल जाए। जब मैं कुकिंग करूँ तो ये जूठे भी ना हों। सबसे बढ़िया टिप जो मैं इस समय ज़रूर फॉलो करती हूँ, हमारे घर में थोड़ी-थोड़ी चीज़ें बची ही होती हैं जो कहीं यूज़ नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल थोड़ा सा गुड़ कहीं बचा हुआ है, ड्राई फ्रूट्स बचे हुए हैं, लास्ट टाइम काजू कतली बनाया था तो इसका ये बुरादा बचा हुआ है। इन सबको आप इसी समय यूज़ कर सकते हैं। अभी भी ये थोड़ा बुरादा बच गया है तो मैं इसको ग्रेवी में यूज़ कर लेती हूँ, लेकिन अभी मुझे गुजिया बनानी थी तो ये पुराना वाला टुकड़ा बचा हुआ है इसी को मैं एज अ ड्राई फ्रूट गुजिया के लिए यूज़ कर लूँगी। सेम वे लास्ट टाइम जब मैंने गुजिया बनाई होगी तो शक्कर पीसी थी तो वो भी अभी बची हुई है, तो इन सबको यूज़ कर लूँगी। अब इन सारे बॉक्सेस जो खाली होते जा रहे हैं इनको मैं धोने के लिए डालती जाऊँगी बिना ढक्कन बंद किए। एक्चुअली ये छोटा सा काम है, बट देखिए अगर आप बंद कर दोगे तो बर्तन धोते समय अगेन खोलना पड़ेगा और बंद करने में भी तो टाइम लगा होगा। तो ये छोटी-छोटी जो थॉट प्रोसेस है ना, समहाउ मुझे हेल्प करती हैं दो-दो मिनट बचाने के लिए और मैं फ्रस्ट्रेट भी नहीं होती। अब ये काजू मुझे जो बचे हुए कहीं ना कहीं रखना था तो मैं डब्बों को धोने के बाद ही उसमें रखती हूँ, ताकि पुरानी चीज़ें अगर उसमें कीड़ा लगने वाले हों, थोड़े बहुत मतलब पाउडर है, डर्टी है, तो वो इसको इन्फेक्टेड ना करे। तो इसलिए मैंने डब्बा तुरंत रख दिया धोने के लिए। अब देखिए हमारे घर में अनलिमिटेड बर्तन तो होते नहीं हैं, जितने हैं उतने में ही मैनेज होता है। और मेरा स्ट्रांगली मानना है कि हर एक अलग काम के लिए एक बर्तन अलग से खरीदो, मुझे नहीं अच्छा लगता। तो अब जो समय बचाना है उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि जिस कढ़ाई में आपने कोई चीज़ रोस्ट किया उसी में सब्जी बना लीजिए। सारा सामान जो आपने किया है उसको इकट्ठा करके एक ही बर्तन से ढांक दीजिए, तो इससे ना बहुत सारे बर्तन आपके भिड़ेंगे नहीं। अब ये जो कढ़ाई थी जिसमें मैंने सूजी रोस्ट की थी उसी में मैं डायरेक्टली सब्ज़ी फ्राई कर लूँगी।
बहुत कुछ तैयारी मैंने पहले कर ली थी, लेकिन लहसुन प्याज जो पूजा में हम टच नहीं करते उसको मैंने बाद में कट किया है। जब तक मैं ये सब्जी चढ़ाऊंगी तो बर्तन भी तो भिड़े पड़े हुए हैं, बाद में फिर से मैं फ्रस्ट्रेट हो गई कि अरे गुजिया बनाने के लिए अब रखूँ किसमें, थाली नहीं है, कटोरी नहीं है, चम्मच नहीं है, पता नहीं क्या क्या। तो ये जैसे मैंने सब्जी चढ़ाई ना, उसी समय पैरेलली चीज़ों को मैं यहाँ पे क्लीन कर रही हूँ। काउंटर टॉप क्लीन रहेगा तो मुझे अगले काम करने के लिए फिर से स्पेस मिल जाएगा। और ये काम से ज़्यादा ना ये चीज़ें देख देख के जो मेंटल हरासमेंट होता है वो नहीं होता। हम कितना भी प्लानिंग कर लें, कुछ भी कर लें, लेकिन थोड़े बहुत एक्स्ट्रा बर्तन तो होंगे ही। जैसे कि एक ग्राइंडर में मैंने कुछ पीसा था शक्कर, तो वो गंदा हुआ, ये एक बड़ी थाली भिड़ी हुई है, इवन जो स्पेशल टूल्स हम यूज़ करेंगे वो सब। तो जब तक सब्ज़ी पक रही है, है ना, उसको हम धीरे धीरे रोस्ट करते हैं, तब तक मैं ये बर्तन धोने जाऊंगी। अब ये करने के चक्कर में मैं अपना रूटीन का काम तो नहीं छोड़ सकती। अगर आपको याद हो तो होली मंडे को थी। अब मैं जब ये सब कर रही थी संडे को, तो उस दिन मेरे यहाँ सब्ज़ी आने का भी डे है। तो सब्ज़ी आई है तो उसको मैं पोस्टपोन भी नहीं कर सकती कि नहीं आज नहीं कल सब्ज़ी ले आएंगे, या फिर आज उसको फ्रिज में नहीं रखते कल रख देंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें मुझे इमीडिएट करनी पड़ेगी। सब्ज़ी नहीं आएगी तो पूरा वीक दिक्कत होगा, अगर सब्ज़ी को फ्रिज में नहीं रखूँगी तो ड्राई हो जाएगा। तो ये जो रूटीन वाले काम हैं इनको हम बाद के लिए तो नहीं टाल सकते। तो इसीलिए जब मैं ये काम कर रही थी तो मैंने जो वेजीज़ के कंटेनर हैं उनको भी पैरेलली वॉश कर दिया। प्लान में रहता है ना तो कोई काम छूटता नहीं है, और जब काम ऐसा छूट जाए, स्पेशली बिगड़ जाए, तो चिड़चिड़ाहट बहुत मचती है। आपने ज़रूर देखा होगा कि फेस्टिवल के time थोड़ा बहुत घर वालों से भी काम के प्रेशर में नोकझोंक हो जाती है। मैं सबको तो नहीं बोलती, but most of the time मेरे साथ ऐसा समहाउ हो ही जाता है। फिर मैं किसी तरह सिचुएशन संभालती हूँ। तो इतने सालों से ना ये देख देख के अब मैं थोड़ा उसको इम्प्रूव कर रही हूँ कि नहीं भाई, मैं प्लान करके चलूँ ना तो वो फेस्टिवल वाले दिन ऐसा कुछ ना हो। अब कई बार मुझे लगता था कि मेरे साथ कोई हो, मैं गुजिया बनाऊं तो एक बेल दे और मैं उसको स्टफ़ कर दूं। ऐसा सोचने से मेरे पास तो कोई आ नहीं जाएगा। तो मैंने उसकी एक नई ट्रिक निकाली, अगेन जिसको हम प्लानिंग बोलते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि कुछ तैयारी मैं मॉर्निंग में कर लेती हूँ। आटा अभी दस मिनट पहले ही गूँथा था। अब एक बेलूँ फिर उसको स्टफ़ करूँ और साइड रखूँ तो काफ़ी टाइम लग रहा था। तो मैं क्या करती हूँ कि जो आटा है उसको इस तरह से लंबा करके इसको छोटे-छोटे पीसेस में नाइफ़ की हेल्प से कट करती हूँ, तो उसका शेप नहीं बिगड़ता, बेलने में आसानी हो जाती है। फिर मैं कम से कम दस पूड़ियाँ एक साथ बेल लेती हूँ। पूड़ियाँ मतलब जिसमें मुझे गुजिया बनानी है, इससे ज़्यादा नहीं कि वो ड्राई भी होने लग जाएं। और फिर उसके बाद उनकी स्टफिंग करती हूँ। इस तरह से मेरा काम ना आसान हो जाता है। तो अब मुझे काम के लिए नहीं बल्कि फेस्टिवल सेलिब्रेट करने के लिए लोगों की ज़रूरत होती है। एक आखिरी चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट, आप मुझसे जो कमेंट में चीज़ें पूछते हैं उसको मैं बोल तो देती हूँ कि अगले वीडियो में इंक्लूड करूँगी और फिर मैं ही भूल जाती हूँ। तो ऐसा ना हो, इसके लिए मैंने एक आइडिया निकाला है कि आप मुझसे जो भी कमेंट पूछेंगे वो सारी चीज़ें मैं अपकमिंग वीडियो के एंड में इंक्लूड करूँगी। तो स्टार्टिंग में मेन पार्ट रहेगा, जो भी वीडियो का टाइटल होगा, और एंड में आपकी क्वेरीज के आंसर्स होंगे। अगर आपको ये चीज़ पसंद आई हो तो मुझे कमेंट में यस करके ज़रूर बोलिए। तो जब भी आप वीडियो देखें तो एंड पार्ट ज़रूर देखिए, अगर आपको कोई क्वेरी है तो पक्का पक्का मैंने वो चीज़ इंक्लूड की होगी। इसी के साथ मैं यहाँ अपनी बातें ख़त्म करती हूँ। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Take care and bye bye.